तो दोस्तों यहां पर आप फोटो देख पा रहे हूं यह फोटो को अभी हम अपने बेगरॉंड के साथ जो ब्लैंड करेंगे वह आपको देखने में कुछ इस परकार से फोटो आपको दिखाए देगा तो जिए लिए सुरू करते हैं तो जैसे कि यहां पर आप यह जो 752 या 1080 पी कोई भी एक साइज में ले सकता हूँ मैं 702 को सेलेट कर लिता हूं और यहां पर यहां पर आप देख सकते हो कि हमारे पास एक बेगरॉंड आ चुका है अभी मुझे क्या करना है इस वाले फोटो को सिंपल टूल्स बार में यहां पर हमें मुग तूल को सेलेट मैं इसको इतना कर दिया और इसको अबियार एक साइट से यहां पर यहां पर नहीं पर आपको चलिए जाना है फिल्टर में जाने कि आपको ब्लर औरストो SMITH कि आ, अफ्रीश छीन grown-up है यह works इसके बाद यहां पर विंडो में चले जाना है और यहां पर साइड में रखेंगे और इसको ब्लेंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे संपल से आपको यहां पे यहां पर देख सकते हैं और यहां पर इसको ब्रत्र प्लकुल करना है और ऊशलेट करने का इसको भाद पको अप्स क South flex लेंshit तीक है यहाँ पर ब्रस तो आपको इस चोट बाड़ रख तो आपने अनुसार यहां पर ले सकते हूं तो मैं यहाँ से सिम्पल रखता हूं और इसको छोटा बड़ा करलेता हूं चोटा करने को ओप्सन आपको यहां से मिल जैगा आपको पर क्लिक करेंगे इस यहां से चोटा बढ़ा होता है ठीक है अभी मैं इसको बढ़ा कर लेता हूं और कुछ इस परकार से आपको यहां से आप इस परकार से बढ़ा चोटा कर सकते हैं तो अभी मैं इसको ब्लेंड करता हूं तो ब्लेंड करता हूं और यहां से मैं भी इसको 베थ करता है और देखता हूं मैं मर रहा करता है तो नहीं को लगा पर तब यह कुछ इस परकार और ब्लेंड कर देता हूं देखिये यहां पे आपका फोटो ब्लेंड में हो चुका है कुछ इतना और यहां पर पर बीच में जो हमारा प३ूट्व assurance कर देना Al a और अगर अगर हम चाहते हैं इसको बड़ा करने के लिए तो यहां से इसको आम बड़ा भी कर सकते हैं इसको इसवार कार्षे आ यहाँ बड़ा कर दिया हैं और डवल क्लिक किया पहस्ट फोटा करें लिए को तोड़ा सा आपकार keyboards यह क्लिए लगेगा में में अभश संभाने कदें लगा सकते हैं अब इम क्या करेंगे花 ऑफिया फोटो के पर लेयर करना अभी इसका लेयर राटा देता हूं मैं और इसको यहां से कंट्रोल जे करेंगे एक यहां पर बेगरंड बनके त्यार हो जाएगा इसको यहां से क्या करना है कंट्रोल टी करना है राइट किलिक करना है और होरिजोंटल कर देना कुछ इस परकार से इसको इस प आपको बढ़ा कर देना है यहां पर देख सकते हैं यह हमारा कुछ फोटो कुछ इस परकार से हमारा फोटो हो चुका है ठीक है तो यह बड़े ही आसान तरीके है से आप कर सकते हो जोकि आपने अभी देखा तो कुछ में कुछ इस परकार से इस तरीका से भैंड करके बड़े यही आसानी से अपने फोटो को क्र्याटीव कर सकते हो और और उसको इस परकार से एडिट करके फोडोसॉप में आप अपने सोचल मेडिया में पूश्च कर सकते हूँ तो दोस्तों फिलाल के लिए बस इतना ही आज के लिए मैं आपको बताने की कोशिस किया है कुछ यूनिक चीज है तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें आपको लिए।